helo dosto, तो आज हम लोग बनाएंगे soya chunk ki sabji. जी हाँ, बहुत ही बेहतरीन सब्जी, इसे एक बार आप जरूर ट्राई करना, आपको बहुत पसंद आएगा। तो चलिए बिना देर किए हुए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमने यहाँ पे एक पतीले में पानी रख दिया गर्म होने के लिए। जैसे ही पानी उबाल आता है पानी में, हमने यहाँ पे सोया चंक लिया है, ये 100 ग्राम के करीब में है। तो इसे डायरेक्टली डाल देंगे और गैस को कर देंगे बंद। तो बस थोड़ी देर कुछ सेकंड इसे रहने देंगे इसमें। उसके बाद हमने ठंडे पानी से इसे धो लिया था, देखिए इस तरह से। और फिर से इसे क्या करें, हमें हाथों से निचोड़ कर ना एक दूसरे बर्तन में, पतीले में हमें इसे रख लेना है, या बॉल में आप रख लो। तो देखिए यहाँ पे सारे सोया चंक को ना हमने एक पतीले में रख लिया है। तो अब हमें क्या करना है, इसमें हमें क्या डालना है, इसमें हमें डालना है, हमने यहाँ पे 2 चम्मच के करीब में बेसन लिया है। जी हाँ, बेसन, तो वो डाल देंगे हम। ये देखिए इस तरह से आपको बेसन डाल देना है 2 चम्मच के करीब में। और साथ ही साथ हमने यहाँ पे आधे छोटे चम्मच लाल मिर्च का पाउडर लिया है, वो डाल देंगे। काली मिर्च का पाउडर लिया है हमने आधे छोटे चम्मच, वो डाल देंगे। हल्दी लिया है हमने लगभग 2 चुटकी के बराबर, वो डाल देंगे। नमक डाल देंगे थोड़ा सा। और फिर हमें क्या करना है, यहाँ पे हमने 3 अंडे लिए हैं। जी हाँ, अंडे। तो हमें डायरेक्टली अंडे यहाँ पे फोड़ के इन सोया चंक में ना डाल देने हैं ऐसे। तो टोटल हमने 3 अंडे लिए हैं। ये देखिए अब सोया चंक जो है वो 100 ग्राम के करीब में, हमने पहले भी बताया आपको। तो यहाँ पे देखिए हमने 3 अंडे जो हैं डायरेक्टली इसमें फोड़ के डाल दिया है। ये देखिए अब हमें क्या करना है, अब हमको ना इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। बहुत अच्छी तरह से मिक्स करेंगे इसे, ताकि सारे सोया चंक में जो है ना अंडे का घोल जो है पूरी अच्छी तरह से लग जाए। देखिए इस तरह से। तो बस इसे रखेंगे हम साइड में। अब हमें क्या करना है, गैस पे चढ़ाना है कढ़ाई। कढ़ाई चढ़ा के हमने यहाँ पे 1 से 1.5 चम्मच तेल डालना है। इसमें तेल डाल देंगे और तेल को हो जाने देंगे गर्म। जैसे ही तेल गर्म हो जाता है हमें इन सोया चंक को ना फ्राई करना है यहाँ पे। तो डायरेक्टली इसमें डाल देंगे और इन्हें हमें छोड़ना नहीं है, हमें चलाते हुए इन्हें भुनना है। ये देखिए आप इसको चलाते हुए भुनोगे ना, थोड़ी देर में ये एकदम से अलग-अलग हो जाएगा और बहुत ही अच्छा सा कलर एक इस पे आ जाएगा। तो ये देखिए आपको दिख रहा होगा ना, चलाते हुए हमने यहाँ पे भुना इसे और देखिए इसका कलर बहुत ही अच्छा कलर, हल्का हल्का सा ब्राउन हुआ है और बहुत ही अच्छा कलर आ गया है, बिल्कुल अलग-अलग हो गया है। तो बस इसे हम एक बर्तन में निकाल लेंगे, दूसरे बर्तन में। ये देखिए इस तरह से हमें क्या करना है, दूसरे बर्तन में निकाल लेना है। तो बस अभी हम आगे की तैयारी करेंगे। तो इसे रख देंगे हम साइड में पहले। ये देखिए इसका कलर आप पहले कितना अच्छा लग रहा है ना अभी देखने में। तो बस इसे हम साइड में रख देंगे। और हमने क्या किया है, यहाँ पे हमने कुछ खड़े मसाले लिए, जैसे कि दालचीनी हमने एक टुकड़ा लिया है, बड़ी इलायची एक ले लेंगे, थोड़ी सी जावित्री लिया है हमने वो ले लेंगे यहाँ पे। और हमें 2 छोटी वाली इलायची हरी वाली होती है वो लिया है, लौंग ले लिया है 4, दो सूखी हुई लाल मिर्च हमने यहाँ पे लिया है और एक तेज पत्ता ले लेंगे। तो इन खड़े मसालों को ना हमने डायरेक्टली इसमें समझिए कि तड़का लगाना है। तो यहाँ पे हमने कढ़ाई में हमें दो बड़े चम्मच डालना है तेल, सरसों का तेल ही हम इस्तेमाल कर रहे हैं सब्जी बनाने के लिए इसमें। तो सरसों का तेल जैसे ही गर्म हो जाता है तो बस हमने जो खड़े मसाले लिए हैं उनको डाल देना है डायरेक्टली और थोड़ी देर कुछ सेकंड के लिए इन्हें भुनना है हमें। कुछ सेकंड के लिए हमें 20 से 30 सेकंड इसे चलाते हुए इसे भूनेंगे। और बस हमें क्या करना है, हमने यहाँ पे लिया है दो मीडियम साइज के कटे हुए प्याज। जी हाँ, बारीक काट लिया है हमने इसे, तो वो डाल देंगे इसमें। और प्याज को ना हल्का सा कलर चेंज हो जाने तक हमें भुनना है इसमें। हल्का सा कलर जब तक चेंज होता है तब तक इसे हम भुनेंगे। ये देखिए, तो हल्का हल्का सा आपको दिख रहा होगा कलर जो है वो चेंज हो गया है। तो बस अभी हमें क्या करना है, हमने यहाँ पे एक चमचे करीब में अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है तो वो डाल देंगे। और अदरक लहसुन का पेस्ट डाल के इन्हें भी थोड़ी देर हम भून लेंगे ताकि इनका कच्चापन जो है वो चला जाए। तो ये देखिए, थोड़ा देर हम इसे चला लेंगे भून के। तो बस अब हमें क्या करना है, हमें डालना है मसाले। तो हमने बेसिक से मसाले घर पे पड़े रहते, तो एक चम्मच हमने लिया यहाँ पे लाल मिर्च का पाउडर, आधे छोटे चम्मच लिया है हमने यहाँ पे हल्दी का पाउडर और एक बड़ा चम्मच ले लेंगे हम धनिया का पाउडर। तो इन मसालों को डाल के हमें इनको प्याज के साथ ना थोड़ी देर एक मिनट, लगभग एक मिनट के लिए इन्हें भुनना है, वो भी बिल्कुल धीमी आंच करके। अगर हम तेज आंच करेंगे ना तो मसाला हमारा थोड़ा सा जल सकता है, इसलिए धीमी आंच पे आप इसे थोड़ी देर के लिए इस चलाते हुए भूनोगे, ठीक है। जैसे ही थोड़ी देर होता है भूनता भूनते हुए हम क्या करेंगे, यहाँ पे दो मीडियम साइज के टमाटर को बारीक काट के रख लिया हमने, वो डाल देंगे इसमें। और साथ ही साथ डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक। जी हाँ, स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे यहाँ पे। और फिर टमाटर के साथ इन मसालों को भी हमने भुनना है। तो टमाटर को जब तक टमाटर जो है वो गल ना जाए तब तक हमें इसे पकाना है। तो पहले थोड़ी देर इन्हें टमाटर को मसालों के साथ ऐसे मिक्स करते हुए हम भुनेंगे और उसके बाद क्या करना है, हम इसे ढककर पकने देना है ताकि जो टमाटर है फटाफट से गल जाए। तो चलिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसे ढक देते हैं, मसालों को पकने देते हैं। तो ये देखिए, हमने यहाँ पे लगभग दो से तीन मिनट तक इसे ढका था, बीच बीच में एक दो बार चला लिया था हमने। और आपको दिख रहा होगा बहुत ही अच्छा सा कलर आया है मसालों का, टमाटर भी बिल्कुल अच्छी तरह से गल चुके हैं, आपको दिख रहा होगा। तो बस अब हमें क्या करना है, हमें डालना है इसमें पानी ग्रेवी के लिए। तो हमने यहाँ पे एक गिलास, बड़ा वाला गिलास होता है ना, एक गिलास पानी डाला है। आप ग्रेवी कम या ज़्यादा कर सकते हो अपने अनुसार। तो यहाँ पे हमने एक गिलास पानी डाला है। एक गिलास पानी डालने के बाद इसे मसालों में इस तरह से चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से। और फिर क्या करेंगे, हमें इनमें एक छोटा सा उबाल आने देना है, थोड़ा सा गर्म हो जाए उबाल आने देना है इस तरह से। तो बस जैसे ही थोड़ा सा उबाल आपको दिख रहा होगा आते हुए, आपको करना क्या है, जो सोया चंक हमने रखा था ना भून के, उनको डाल देना है इसमें डायरेक्टली।
और सोया चंक डालने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे डालना है एक चम्मच के करीब में गरम मसाला। जी हाँ, एक चम्मच के करीब में हम गरम मसाला डालेंगे और एक चम्मच हम डाल देंगे यहाँ पे कसूरी मेथी। जी हाँ, इसे हाथों से अच्छी तरह से इसे क्रश कर लो और उसके बाद डायरेक्टली इसमें डाल देंगे इस तरह से। देखिए फिर थोड़ा सा इसे हल्के हाथों से चला लेंगे हम इस सब्जी को। ये देखिए इस तरह से, बस इस तरह से चला के हमें क्या करना है, इसे पकने देना है लगभग पाँच से छः मिनट तक धीमी आंच पे। तो इसे क्या करेंगे, ढक देंगे हम। तो इसे ढक कर आप इसे पाँच से छः मिनट तक छोड़ दो पकने के लिए। तो ये देखिए पाँच से छः मिनट हो चुके हैं और ये जो सब्जी है ना बहुत ही इसका कलर भी आप देख सकते हो और ये खाने में तो पूछो ही मत, आप एक बार इसे ट्राई करके देखोगे तभी पता चलेगा। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।